नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी खुशी की बात और काफ़ी बढ़िया अचीवमेंट है कि भारत ने अपना एक ऑपरेटिंग सिस्टम जिसका नाम है BharOS, ये खुद का एक ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया है। अब इससे क्या होगा, बहुत सारी चीज़ें हम इससे अचीव कर पाएंगे, अभी इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, आपने देखा होगा आपके पास कोई फ़ोन होगा जैसे सैमसंग, वीवो, ओप्पो, जो ये फ़ोन होते हैं वो किसके ऊपर चलते हैं? एक्चुअल में वो एक ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर चल रहे होते हैं। अब आप कहोगे कि सर उसके लिए तो बिजली चाहिए होता है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस चाहिए होते हैं, वो एक अलग चीज़ होती है। अगर ये ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है तो वो एक डब्बा ही तो है खाली पीली का। तो यहाँ पर उन फ़ोन को चलाने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए होता है, जिससे आप एक फ़ोन से और आपके बीच में बातचीत हो पाती है, वो एक तरीके से ऑपरेटिंग सिस्टम ही होता है। आपको किसी को कॉल करनी है या फिर आपको कोई ऐप यूज़ करनी है, आपको कैलेंडर देखना है या फिर आपको अम, कोई भी जैसे कि यूट्यूब चलाना है, कुछ भी चीज़ चलानी है तो आप ऑपरेटिंग सिस्टम पे ही तो वो वर्क कर पा रहे हो। ऐसे ही भारत ने खुद का एक ऑपरेटिंग सिस्टम बना लिया है। अब जैसे आपने एप्पल के फ़ोन में आईओएस देखा है, गूगल का जो होता है वो Android है, तो सैमसंग के फ़ोन में आपने Android देखा है। ऐसी भारत का अब BharOS नाम से एक ऑपरेटिंग सिस्टम आएगा। अभी कब आएगा, कौन से फ़ोन में आएगा, इसके बारे में अभी कुछ भी नहीं बताया गया है, लेकिन BharOS नाम से ऑपरेटिंग सिस्टम बनकर तैयार हो गया है। अब बात ये रहती है कि ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम आया है, क्या ये Android को रिप्लेस कर पाएगा क्या, और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी BharOS की बनाने की? और साथ ही साथ हम जानेंगे क्या Android को आईओएस को रिप्लेस करने में क्या ये सक्षम है। इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए तो मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, IIT Madras-incubated कंपनी ने BharOS विकसित किया है। अब IIT Madras जो है ये इंक्यूबेटेड क्या है? देखिए, IIT Madras एक तरीके से एजुकेशन इंस्टीट्यूट है और किसी भी एजुकेशन इंस्टीट्यूट को ऐसा नहीं होता कि वो कुछ भी बनाकर बेचने लग जाए, वो प्रॉफिट कमाने के लिए वहां पर नहीं होते हैं, वो कमर्शियल फर्म नहीं होती है। तो इन्होंने क्या किया, अपनी खुद की कंपनी बनाई, खुद की कंपनी में खुद ही इन्वेस्ट किया, उसे कहा गया इंक्यूबेटेड। समझ रहे हो इस चीज़ को, ये इंक्यूबेटेड क्यों कहा गया? तो IIT Madras-इनक्यूबेटेड कंपनी ने BharOS विकसित किया है, किसी और से इन्वेस्टमेंट नहीं ली है, इन्होंने खुद ही इन्वेस्टमेंट उसमें लगा दी। <coughs> सॉरी, तो ये हो गया आपके सामने IIT Madras-इनक्यूबेटेड कंपनी ने BharOS विकसित किया है। काफ़ी सारे न्यूज़पेपर ने इसको कवर भी किया है क्योंकि बहुत बढ़िया अचीवमेंट है ये। पहले तो हम इसकी विशेषताएं जान लेते हैं कि इस जो BharOS नाम से जो ऑपरेटिंग सिस्टम है इसमें खास क्या है, फिर हम बात करेंगे कि ये किस तरीके से भारत के अंदर मेजर रोल प्ले कर सकता है, फिर हम जानेंगे कि क्या BharOS Android या आईओएस को रिप्लेस कर सकता है कि नहीं कर सकता।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए BharOS जो वो Android या फिर कहीं iOS की तरीके से ही एक इंडिजीनियस एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? एक सॉफ्टवेयर होता है। जैसे गूगल का क्या हो गया, Android हो गया, एप्पल का क्या होगा, iOS हो गया। भाई अगर आपको अपने फ़ोन से बात करनी है ना, जस्ट सिंपल अपने फ़ोन से, ये आ, ये फ़ोन रहा, ये आप रहे, आपको इस फ़ोन से बात करनी है, भाई आपको इससे इंटरेक्ट कैसे करोगे? तो इंटरेक्ट करने के लिए ये ऑपरेटिंग सिस्टम ही तो होता है। बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के आप काम ही नहीं कर पाओगे फ़ोन के ऊपर, वो एक खाली पीली का एक डब्बा रह जाता है। ऐसे ही भारत BharOS BharOS ने भारत आधारित उपयोगकर्ताओं के लिए एक सुरक्षित ओएस वातावरण बनाकर एक आत्मनिर्भर भारत के तहत जो है वो BharOS का निर्माण किया। देखिए BharOS जो है वो जितना भी है आप iOS देखते हो या Android देखते हो, इनसे काफ़ी ज़्यादा सुरक्षित और सीक्रेट प्राइवेसी प्रोवाइड करने वाला एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। अभी मैं बताऊंगा कि ये कैसे वो सब चीज़ें आपको करेगा कि भाई गोपनीयता, ये सुरक्षा कैसे ये प्रोवाइड कर रहा है जो गूगल नहीं कर पा रहे हैं। देखिए आपने देखा होगा कि आप कोई भी फ़ोन लेने जाते हैं, फॉर एग्जांपल मैं वीवो वीवो का उदाहरण ले लेता हूँ या सैमसंग का, जो भी आप फ़ोन लेने जाते हैं, तो आपने देखा जब भी आप फ़ोन खरीदते हैं तो आपको उस फ़ोन के अंदर डिफ़ॉल्ट ऐप मिलती हैं, भाई कुछ ना कुछ ऐप जो है प्री इंस्टॉल्ड मिलती हैं। ये बात जो है वो काफ़ी ज़्यादा गर्मा गर्मी में ऑलरेडी चल भी रही थी, गूगल के साथ गवर्नमेंट की बहस भी इस बात पे हो रही थी और गूगल को इस चीज़ के ऊपर फटकार भी लगाई गई है कि भाई आप जो है मार्केट के अंदर मोनोपोली लेके आ रहे हो। भाई मोनोपोली कैसे? कि भाई आपने आपका जो Android है, आपके Android के साथ कोई भी हाथ मिलाता है, जैसे वीवो की कंपनी फ़ोन मिलाने वाली होगी तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम किसका खरीद लेते हैं, गूगल का खरीद लेते हैं। तो ये गूगल का जब ऑपरेटिंग सिस्टम खरीदते हैं तो इनको एक एग्रीमेंट साइन करना पड़ता है कि भाई गूगल इनको कहता है कि आपको अपने फ़ोन के अंदर जब आप बेचोगे तो उसके अंदर ये ऐप जो है वो प्री इंस्टॉल्ड देनी पड़ेंगी। जैसे क्रोम हो गया, क्रोम हो गया, या फिर मैं बात करूं कि यूट्यूब हो गया, या फिर अदर ऐप्स होगी, तो वो सारी चीज़ें जो हैं वीवो या सैमसंग या अदर मोबाइल कंपनी जो है वो गूगल की एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग प्री इंस्टॉल्ड ऐप आपको देने लग जाती हैं। अब उससे क्या होता है कि भाई इसकी मोनोपोली बढ़ रही है, गूगल की मार्केटिंग हो रही है, भाई कंपनी ये इन्होंने तो पैसा दे दिया उस Android के लिए, एग्रीमेंट कर लिया, लेकिन इसकी तो मार्केटिंग हो रही है, इसकी मोनोपोली बढ़ रही है। तो इसको टैकल करने के ध्यान में रखते हुए, क्योंकि अभी हाल ही में गवर्नमेंट ने कहा है कि भैया आपकी मोनोपोली बढ़ रही है, इसको आप कंट्रोल करिए, तो जिसके चलते जो है एक कह सकते हैं कि भारत ने इसको भी ध्यान में रखा और आत्मनिर्भर भारत के तहत हमारे देश में BharOS का निर्माण भी किया गया। मान लीजिए आने वाले टाइम में ऐसा हो कि भैया ये गूगल जैसे हो गया, ये अपने आने वाले जो सर्विस है Android है वो देने से मना कर दे, तो हम कहाँ जाएंगे? तो सिस्टम हिल के रह जाएगा ना। हाँ होगा नहीं ऐसा, लेकिन कुछ भी हो सकता है, आने वाले टाइम में कुछ भी नहीं पता है। तो उस चीज़ को टैकल करने के लिए, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखने के लिए BharOS जो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
अब जो मेन जो इसके पॉइंट्स हैं कि विशेषताएं, फीचर्स क्या हैं इसके अंदर, वो हम जान लेते हैं। एक आता हमारे सामने NOTA, none of the above नहीं है, इसका मतलब होता है native over the air update. मतलब ये होता है कि आपने देखा होगा कि आपके फ़ोन में अपडेट का एक नोटिफिकेशन आता है कि भाई ये सॉफ्टवेयर है जो अपडेट करना है आपको, आपका सॉफ्टवेयर जो अपडेट होने के कगार पर आप अपडेट करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते। आपने अक्सर देखा भी होगा, आपको ऐसी नोटिफिकेशन आती भी होंगी, या फिर आप जाकर सेटिंग के अंदर फ़ोन में तो वहाँ पर आप चेक भी करते होंगे कि भैया ये अपडेट करें या अपडेट का कोई ऑप्शन आया हुआ है कि नहीं आया हुआ। तो ये क्या कर रहा है BharOS, आपको ऑटोमेटिकली उपयोगकर्ता जो है उनको ऑटोमेटिकली ही अपडेट जो वो इंस्टॉल करके देगा। भाई कोई अपडेट हुआ ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएगा ये। एक तो ये फीचर इसने दे दिया। सबसे बड़ा फीचर ये दे रहा है एनडीए, नेशनल डिफेंस एकेडमी नहीं है, इसका मतलब है नो डिफॉल्ट ऐप। सबसे बड़ा हम ये कहेंगे कि पॉइंट है BharOS का ये। भाई ये क्या करते हैं, ये कहते हैं कि हम आपको फ़ोन देंगे, बस उसके अंदर एक ऑपरेटिंग सिस्टम डाल देंगे और उसके अंदर कोई भी ऐप नहीं देंगे। कोई भी ऐप का मतलब है ना उसके अंदर यूट्यूब होगा, ना उसके अंदर गूगल क्रोम होगा, ना ही कोई ब्राउज़र होगा, वो बिल्कुल खाली होगा। आपको कोई ऐप अगर डाउनलोड करनी है तो आप डाउनलोड कर लीजिए, आपको वो बिल्कुल कोई भी डिफ़ॉल्ट ऐप के साथ आपको वो मिल नहीं मिलेगा। तो आप कहेंगे इससे फ़ायदा क्या है? भाई इससे फ़ायदा ये है कि आपकी अपनी जो सेफ्टी है वो और ज़्यादा इन्हेंस हो गई, आपकी प्राइवेसी बढ़ गई। आप कहोगे कि प्राइवेसी कैसे बढ़ गई? भाई आपके सामने जो भी फ़ोन लेते हो आप, उसमें प्री इंस्टॉल्ड जो ऐप आती हैं, आपने देखा होगा कि काफ़ी सारी ऐप्स ऐसी होती हैं जो आपके डिवाइस को धीमा कर सकते हैं, बैटरी की लाइफ को कम कर सकते हैं, या फिर एक तरीके से वो आपको ज़बरदस्ती थोपी जाती हैं जो आपको नहीं चाहिए होती। आप कहोगे कि वो तो हम अनइंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं तो एक बार करके देख लीजिए, अगर आपसे अनइंस्टॉल होए तो वो सब चीज़ें अनइंस्टॉल नहीं हो पाती। तो BharOS जो है वो एनडीए ने अपने इस चीज़ को ध्यान में, जानबूझकर इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए बनाया है कि भाई किसी को अपने फ़ोन के अंदर कैसी ऐप यूज़ करनी है, उसको अपने फ़ोन को और ज़्यादा कंट्रोल इसके ऊपर प्रोवाइड कर, करवाता है ये एनडीए। तो बहुत एक अच्छी चीज़ है नो डिफ़ॉल्ट ऐप जो मिल रहा है, साथ ही साथ नोटा जो है वो ये BharOS प्रोवाइड करा रहा है। फिर एक और जो फीचर है यहाँ पर वो है प्राइवेट ऐप स्टोर सर्विस, जिसे पास कहा गया। जैसे गूगल जो Android है, Android के पास क्या है, प्ले स्टोर है। ऐसे ही क्या है, BharOS अपना एक प्राइवेट ऐप स्टोर सर्विस देगा जहां पर आप ऐप डाउनलोड कर पाएंगे। भाई आपके सामने कोई भी ऐप डाउनलोड करते हो तो आप प्ले स्टोर पे जाते हो, प्ले स्टोर पर जब वो ऐप जाती है तो गूगल उसकी जांच करता है कि वो सही है गलत है, तो वो वहां पर अपने प्ले स्टोर पर उस ऐप को रहने देते हैं। ऐसे ही पास नाम से एक स्टोर बनाया जाएगा जहां पर आप ऐप डाउनलोड कर पाएंगे। तो ये तीन सर्विसेज होगी वो ये BharOS यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहा है। आत्मनिर्भर भारत के तहत जो है ये सब चीज़ें करवाई जा रही हैं। आपको ध्यान में रखना, IIT Madras जहां पर खुद की कंपनी बनाकर, बहुत एक अच्छी चीज़ है, इंक्यूबेटेड फर्म है J and K ops private limited. तो आप समझिए कि कितनी अच्छी चीज़ है कि आने वाले टाइम में अगर किसी को स्कॉलरशिप भी चाहिए कि तो कितनी ये चीज़ जो है वो काम आने वाली चीज़ है। भाई कल को आ, कोई भी आईआईटी है वो यही बोलेगी ना, भाई हमारे पास लैब अच्छी है, लैब अच्छी है। जैसे मान लीजिए उन्होंने एयरटेल को कह दिया भाई आप ना फंड कर दीजिए हमारे बच्चों को, भाई फंड कैसे करना, उनको स्कॉलरशिप मिल जाएगी। और एयरटेल कहेगा कि हमें क्या मिलेगा, अरे आपको मिलेगा कि नए नए दिमाग आपको यहाँ मिलेगा, आपके लिए वो काम करके देंगे। भाई इससे एयरटेल को तो एक तरीके से बहुत बड़ा फ़ायदा ही है ना, वो वहाँ पर अपनी फर्म में इन्वेस्ट करता, इससे बेटर यहाँ पर इन्वेस्ट करके उसको अच्छी अच्छी चीज़ें मिल गई, नया दिमाग मिल गया। इससे ब्रेन ड्रेन की जो समस्या है हमारे देश में, हम उसको भी रोक पाएंगे। तो अब यहाँ पर जो इसकी सिग्निफिकेंस है उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। देखिए ये जो प्रोजेक्ट है वो रिड्यूस करेगा हमारी डिपेंडेंसी दूसरे जो बाहर के जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उनके ऊपर। जैसे मैंने कहा ना, कल को क्या पता कुछ भी हो जाए, वो गूगल ने Android देने से मना कर दिया तो हम हमारा खुद का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो बना पाएंगे। और ये आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा एक महत्वपूर्ण कदम होगा या फिर कहीं एक बहुत बड़ी उपलब्धि भी होगी, क्योंकि हमने खुद का एक ऑपरेटिंग सिस्टम बना लिया। हम दूसरे कुछ एक देश हैं जिन्होंने ऐसा कुछ काम कर सकता है और उनके बराबर हम आकर अब खड़े हो चुके हैं। अब बात करते हैं कि BharOS गूगल Android को क्या रिप्लेस कर पाएगा क्या। देखिए BharOS जो है वो एक तरीके से हम कहेंगे कि जो Android की नींव डली है ना, जो नींव डली हुई है, BharOS जो है उसी नींव के ऊपर आधारित है। यानी कि BharOS कुछ हद तक गूगल Android जैसा ही है। फिर आप कहोगे यार लो यार, जब Android ही ऑलरेडी मौजूद है मार्केट में तो हम BharOS क्यों लें, भाई यही बात आती है ना। तो फिर इसका एक जवाब ये आता है कि देखिए हम अलग चीज़ बनाकर भी उसके ऊपर मेहनत करके भी क्या ही करते, इस चीज़ को समझना। जो चीज़ ऑलरेडी लोग यूज़ कर रहे हैं हम उसके ऊपर एक अच्छी चीज़ बनाकर ऐसा सिस्टम हम प्रोवाइड कर दे लोगों को, ये एक कोई कॉपीराइट इसके ऊपर नहीं है, इसके ऊपर बनाकर BharOS जो है वो हमारे देश ने प्रस्तुत कर दिया है। अब आने वाले टाइम में इसके अंदर नई नई चीज़ें अचीव की जाएंगी, नई नई चीज़ें वहाँ पर लाई जाएंगी, जिससे क्या होगा ये और ज़्यादा रिलायबल और ज़्यादा ये सिक्योर, प्राइवेसी इसके अंदर हमें और ज़्यादा मिलने लगेगी। तो जिससे क्या होगा, देखिए हमने इस सिस्टम को और ज़्यादा इन्हेंस कर दिया। इस चीज़ को ऐसे समझिए, भाई कोई बच्चा बोले कि हम मैं मैथ के अंदर टेंथ क्यों करूं, भाई मैं मैथ टेंथ क्या, टेंथ के अंदर मैं ये ज्योग्राफी होगी या ट्रिग्नोमेट्री होगी, मैं ये क्यों पढ़ूं, मैं नहीं पढ़ना चाहता। तो भाई वो एक तरीके मैं कुछ और पढ़ूंगा, वो अपनी एक बहस ला सकता है कि भैया मैं तो ये और पढ़ना चाहता हूँ, ये नहीं पढ़ूंगा। वहां पर आप देखेंगे ना तो ये वही बहस हो जाती है कि भाई Android के ऊपर ये इसके ऊपर क्यों बनाया गया। भाई वो जो आपके सामने साइंस है, फिजिक्स है, आप उसमें पढ़ेंगे, आपने न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन सब पढ़ रखा है, आप उसके ऊपर कोई खोज करेंगे ना भाई, ये थोड़ा ना कि आपने दूसरा ही कुछ चीज़ खोजने निकल पड़े जबकि वो चीज़ है ही नहीं, उसका कोई यूज़ ही नहीं है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये सब चीज़ें की गई हैं।
देखिए ये ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे हमने देखा है कि जो गूगल का Android है वो क्रोम को डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र के रूप में देता है। BharOS जो है वो एक डक डक गो को डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र के रूप में ये स्थापित करने का विचार कर रहा है। जो ये डक डक गो क्या है, एक प्राइवेसी, प्राइवेसी फोकस्ड ब्राउज़र है जो बहुत ज़्यादा प्राइवेसी सेंट्रिक फीचर्स प्रोवाइड करता है। अब यहाँ पर अभी इन्होंने ये बात बाहर नहीं निकाली या फिर कहेंगे इन्होंने इतनी चीज़ें नहीं बताई हैं कि BharOS कौन सी कंपनी के साथ हाथ मिलाएगा, कौन से फ़ोन के साथ ये इंस्टॉल्ड आएगा। ऐसा नहीं है कोई ऐप है ये कोई, अभी कुछ लोग ऐसे सोचेंगे कि BharOS जो वो एक ऐप है, हम इसको इंस्टॉल करेंगे प्ले स्टोर से और हमारे फ़ोन में इंस्टॉल कर लेंगे, ऐसा नहीं है। ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, आप फ़ोन खरीदेंगे तो उस फ़ोन में इंस्टॉल्ड आएगा, वो फ़ोन उसके ऊपर BharOS के ऊपर चलता हुआ होगा, लेकिन अब किसके साथ आएगा, कहाँ आएगा, ये सब चीज़ें यहाँ नहीं बताई गई हैं। फिर आप बोलेंगे कि जब Android जैसा ही है तो हम क्यों लें, इसको कौन लेगा। देखिए ये सुरक्षित है, जो भी बहुत ज़्यादा जैसे कि न्यूक्लियर पावर प्लांट में काम करने वाले हो गए या फिर मेजर सिक्योरिटी के अंदर काम करने वाले हो गए, तो वो BharOS का यूज़ कर सकते हैं वहाँ पर। तो इनको ध्यान में रखते हुए भी चीज़ें क्या की गई हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि जो आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आया होगा। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कुछ भी डाउट है कमेंट सेक्शन ओपन है, वहाँ पर अपने कमेंट्स लिख सकते हैं, डाउट्स लिख सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this.